हेलो my dear students, आपका पुनः स्वागत है हमारे आज के इस नए वीडियो में। तो कक्षा 9वी संस्कृत का संशोधित ब्लूप्रिंट आ चुका है जो कि 2021 की वार्षिक परीक्षा के लिए मान्य होगा। तो आज के इस वीडियो में हम कक्षा 9वी संस्कृत का संशोधित वाला ब्लूप्रिंट को हम अच्छे से समझने वाले हैं। मैं पूरा आपको बहुत ही सरल तरीके से समझाने वाला हूँ, ठीक है। यदि आप आज के इस वीडियो को पूरा देख लेते हो तो मैं आपको सारी चीज़ें बता दूंगा कि आपको परीक्षा में किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, आपको परीक्षा में किस प्रकार से उत्तर लिखना है, स-, उत्तरों को लिखने की शब्द सीमा क्या है, किस पैटर्न से परीक्षा में क्वेश्चन आएंगे, सारा कुछ मैं आपको ए टू जेड आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को क-, कृपया करके शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना। चलिए अब हम वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो देखिए छात्रों, जो आपका संस्कृत का पेपर होगा उस वह कुल 100 अंक का पेपर होगा, अर्थात उसका पूर्णांक कितना है, 100 है। सबसे पहले हम इनके हटाए गए पाठ्यक्रम के बारे में जान लेते हैं कि इसमें कौन-कौन से अध्याय को हटाया गया है। तो देखिए इसमें केवल जो आपका 7वां अध्याय है जिसका नाम है प्रत्यभिज्ञानम, उसको बस हटाया गया है, बाकी इसके अलावा कुछ भी नहीं हटाया गया है। चलिए अब हम ब्लू प्रिंट को अच्छे से समझ लेते हैं। तो देखिए छात्रों, उससे पहले हम एक और चीज़ समझ लेते हैं, शब्द सीमा। तो देखिए आपको उत्तर को कितने शब्दों में लिखना है। तो देखिए छात्रों, जो आपके अतिलघुत्तरीय प्रश्न है जो कि 2 अंक के होते हैं, उनके उत्तर आपको लगभग 30 शब्दों में लिखना है। इसके बाद जो आपके लघुत्तरीय प्रश्न है जो कि 3 अंक के हैं, उनके उत्तर आपको लगभग 75 शब्दों में लिखना है। इसके बाद आपके दीर्घ उत्तर प्रश्न जो कि 4 अंक के प्रश्न होते हैं, उनके उत्तर आपको लगभग 120 शब्दों में लिखना है। इसके बाद दीर्घ उत्तर प्रश्न जो कि 5 अंक के होते हैं, उनके उत्तर आपको लगभग 150 शब्दों में लिखना है। इसके बाद एक निबंध वाला प्रश्न होता है, उसका जो कि 10 अंक का होगा, उसका उत्तर आपको लगभग 250 शब्दों में लिख देना है। इस प्रकार से यहाँ पर आपकी शब्द सीमा रखी गई है। आपको लगभग इतने शब्दों में उत्तर लिखना है। मान के चलिए आपको निबंध का उत्तर 250 शब्दों में लिखना है, तो आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका जो उत्तर है वह लगभग 2.5 पेजों में कंप्लीट होगा। 250 शब्द इज इक्वल टू से 2.5 पेज, 150 शब्द इज इक्वल टू से 1.5 पेज। इस प्रकार से यहाँ पर आपको उत्तर लिखना है। जो भी आपकी कॉपी चेक करेगा वो आपके पेजों को देखकर समझ जाएगा कि आपने कितने शब्दों में उत्तर लिखे हो। चलिए अब हम ब्लू प्रिंट को अच्छे से समझ लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रश्नोत्तर की। तो देखिए छात्रों, यहाँ पर जो आपके प्रश्नोत्तर है वह दो प्रकार से आएंगे। पहला तो होता है एक पद, एक पद, पद यानी होता है शब्द, अर्थात आपको एक शब्द में उत्तर लिखना पड़ता है। और दूसरे होता है एक वाक्य, है ना, अर्थात यहाँ वहाँ पर आपको एक वाक्य में उत्तर लिखना पड़ता है। तो एक पदन के आपको 4 अंक का एक प्रश्न पूछा जाएगा, है ना, 4 अंक का आपको एक प्रश्न पूछा जाएगा, उसके अंदर आपको एक एक अंक के 4 प्रश्न पूछे जाएंगे। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा, है ना। एक एक अंक के यहाँ पर आपको 4 प्रश्न पूछे जाएंगे, तो टोटल यहाँ पर आपके 4 अंक के एक पदन वाले क्वेश्चन हो जाएंगे।
उसके बाद जो आपके एक वाक्य प्रश्न है उसमें प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होगा, तो दो अंक के यहाँ पर आपको तीन प्रश्न पूछे जाएंगे। इस प्रकार से यहाँ पर आपके छः अंक के क्वेश्चन हो जाएंगे एक वाक्य वाले। तो टोटल आपके जो पेपर है उसमें जो प्रश्नोत्तर है वो टोटल दस अंक के आएंगे। तो आपको प्रश्नोत्तर की काफ़ी अच्छी तैयारी करना है। इसके बाद हम देख लेते हैं अध्यायों पर आधारित गद्यांश एवं पद्यांश। तो देखिए जो आपके गद्यांश और पद्यांश होंगे वे अध्याय पर आधारित होंगे। जो भी आप अध्याय पढ़ेंगे उसमें के अंतर्गत आपके गद्यांश और पद्यांश पूछे जाएंगे। तो देखिए जो आपका सबसे पहले हम बात करते हैं गद्यांश के बारे में, तो गद्यांश में आपको पाँच अंक के दो प्रश्न पूछे जाएंगे, है ना। पाँच अंक के आपके दो प्रश्न पूछे जाएंगे और पद्यांश में आपके भी पाँच अंक के दो प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इस प्रकार से टोटल आपके बीस अंक के गद्यांश और पद्यांश में से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद देखिए आपको पत्र लेखन लिखने को कहा जाएगा, पत्र लिखना पड़ेगा आपको, तो वह टोटल उसमें चार अंक का एक प्रश्न पूछा जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपका पत्र में चार अंक पक्के हो जाएंगे। इसके बाद जो आपका निबंध लिखना पड़ेगा, आपको नीचे कई सारे निबंध दिए रहेंगे, उनमें से आपको किसी एक विषय पर निबंध लिखना पड़ेगा। तो निबंध जो है वह आपको टोटल दस अंक का हो जाएगा। इसके बाद पेपर में आपको एक प्रश्न आएगा, उसमें कहा जाएगा कि आपको पाठ्य पुस्तक पर आधारित कोई भी दो श्लोक लिखना है, है ना। तो आपको कोई भी दो श्लोक लिखना है जो कि परीक्षा में ना पूछे गए हो। तो इस ये टोटल चार अंक का होगा, दो अंक का एक श्लोक रहेगा। तो आपको दो श्लोक लिखना है, तो इस प्रकार से यहाँ पर आपके चार अंक का श्लोक हो जाएंगे। उम्मीद है छात्रों आपको समझ में आ रहा होगा। इसके बाद जो आपका परीक्षा में आता है, आपको क्या करना पड़ता है, कुछ वाक्य दिए रहते हैं ना, कुछ वाक्य आपको वहाँ पर दिए रहते हैं, उन वाक्यों से आपको प्रश्नों का निर्माण करना पड़ता है, प्रश्न बनाना पड़ता है। तो ये टोटल आपके चार अंक के आएंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको परीक्षा में सही जोड़ी पूछी जाएगी, सही जोड़ी आपकी टोटल चार अंक की रहेगी। इसके बाद यहाँ पर आपके रिक्त स्थान पूछा जाएगा, है ना, सही जोड़ी ये सब इनमें मतलब कि एक एक अंक का एक प्रश्न रहेगा, रिक्त स्थान में भी एक अंक का एक प्रश्न रहेगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपका टोटल पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे, तो यहाँ पर आपके पाँच अंक प्राप्त हो जाएंगे। इसके बाद आपको शब्द रूप बनाने को कहा जाता है, है ना। तो शब्द रूप में आपको टोटल दो अंक के दो प्रश्न पूछे जाएंगे, तो टोटल यहाँ पर आपके चार अंक हो जाएंगे। शब्द रूप में जैसे कि यहाँ पर आपको पूछा जाएगा कि राम की चतुर्थी विभक्ति लिखो, रम की तृतीय विभक्ति लिखो, इस प्रकार से यहाँ पर आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। इसके बाद यहाँ पर आपको एक अपठित गद्यांश पूछा जाएगा, जिसको आपने कभी पढ़े नहीं होंगे, वह गद्यांश यहाँ पर पूछा जाएगा। तो अपठित गद्यांश में भी आपको एक एक अंक के एक प्रश्न दिए रहेंगे, तो टोटल यहाँ पर आपको पाँच अंक के प्रश्न दिए रहेंगे, तो टोटल आपको पाँच अंक मिल जाएंगे। इसके बाद आपको कारक रचना का प्रयोग करना पड़ेगा, तो यहाँ पर आपको कारक रचना प्रयोग में पाँच अंक प्राप्त हो जाएंगे।
देखिए ऐसा आपका टोटल पचहत्तर अंक का हो गया है। अब बचे हैं आपके पच्चीस अंक के ऑब्जेक्टिव प्रश्न। अब अब हम ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को समझ लेते हैं। तो देखिए परीक्षा में आपको सबसे पहले जो ऑब्जेक्टिव आएंगे पाँच अंक के, उसमें देखिए जो आपकी संधि होगी वह तीन अंक की होगी और अव्यय जो होंगे वह आपके दो अंक के होंगे। तो आपको संधि भी तैयार करना है और अव्यय भी तैयार करना है। संधि तीन अंक की और अव्यय दो अंक के। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपको पाँच अंक प्राप्त हो जाएंगे। इसके बाद आपको जो सेकंड ऑब्जेक्टिव वाला प्रश्न होगा उसमें आपको तीन अंक के समास पूछे जाएंगे और दो अंक के आपको उपसर्ग वाले प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपके पाँच अंक हो जाएंगे। इसके बाद अगले ऑब्जेक्टिव वाले प्रश्नों में आपको तीन अंक के पर्यायवाची शब्द वाले प्रश्न पूछे जाएंगे और दो अंक के यहाँ पर आपको विलोम शब्द वाले प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर पाँच अंक हो जाएंगे। इसके बाद आपको धातु रूप के एक अंक के पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे। तो टोटल आपके पाँच अंक के प्रश्न हो जाएंगे। इसके बाद आपको प्रत्यय की भी तैयारी करना है। तो प्रत्यय के आपको टोटल एक अंक के पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे। तो टोटल आपके पाँच अंक हो जाएंगे। ये सभी वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, एक एक अंक वाले। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपको अंकों का विभाजन किया गया है परीक्षा में। अब टोटल चलिए अब हम इनकी समरी समझ लेते हैं कि आपको टोटल परीक्षा में किस प्रकार से क्वेश्चन कितने कितने पूछे जाएंगे। तो देखिए जो आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न होते हैं जो कि एक एक अंक के होते हैं, तो एक अंक के आपको पच्चीस प्रश्न पूछे जाएंगे टोटल। तो, तो टोटल यहाँ पर वस्तुनिष्ठ प्रश्नों से आपको पच्चीस अंक प्राप्त हो जाएंगे। इसके बाद दो अंक के पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे टोटल परीक्षा में, तो पाँच दूनी दस, दस अंक प्राप्त हो जाएंगे आपको दो अंक वाले प्रश्नों से। इसके बाद चार अंक के पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे तो टोटल आपको बीस अंक प्राप्त हो जाएंगे चार अंक वाले प्रश्नों से। इसके बाद यहाँ पर आपको पाँच अंक वाले सात प्रश्न पूछे जाएंगे तो आपको टोटल पैंतीस अंक प्राप्त हो जाएंगे पाँच अंक वाले प्रश्नों से। दस अंक का यहाँ पर आपको एक निबंध पूछा जाएगा तो आपको टोटल दस नंबर प्राप्त हो जाएंगे दस अंक वाले प्रश्नों से। तो टोटल आपका जो संस्कृत का पेपर है कक्षा 9वीं में, उसमें टोटल भी टोटल आपको सौ अंक का होगा। सौ अंक प्राप्त करने के लिए आपको तेईस प्रश्नों के सही सही उत्तर देने पड़ेंगे। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक को क्लिक करके आप हमारे Telegram Channel पर ज्वाइन हो सकते हैं, वहाँ पर आपको उसकी पीडीएफ मिल जाएगी, या फिर आप स्क्रीनशॉट लेकर भी इनको नोट्स बना सकते हैं। उम्मीद है आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा। यदि आपको समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर देना और comment करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम जाएगी तो आप मुझे comment करके पूछ सकते हैं, मैं आपको comment में उत्तर दे दूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।